प्रधान मंत्री नरीन मुदी मंगलवार सुभ अपने तीन दिन के अमेरिका दोरे पर रवाना हो गए है ये उनकी पहली स्टेट विजिट है अमेरिका के राष्टपती जो बाइडिन ने उन्हें स्टेट विजिट के लिए आमंत्रित किया है वो अब तक के दूसरे भारती प्रधान मंत्री और तीसरे बड़े निता है जिने अमेरिका की तरफ से इस विजिट के लिए यही वजह है कि पिए मोदी के पिछले साथ अमेरिकी दोरों की तुल्ला में यह विजिट भैत खास है इस दोरान वह 72 घंटे में दस कारिकरों में हिस्सा लेंगे और न्यू आर्क में योग भी करेंगे अमेरिका रवाना होने से पहले पिए मोदी ने ट्विट कर कहा भारत अमेरिका के बीच गहरे संबंध है और हर शेतर में हमारी भागीदारी लगातर बड़ी है अमेरिका गुड्स एंड सर्विसेस में हमारा सबसे बड़ा ट्रेट पार्टनार है इसके अलावा साइंस, टेकनोलोजी, हेल्थ और डिफेंस के शेतर में भी हम सयोगी हैं दोनों देश इंडो पेसिफिक की फ्री और ओपन बनाने की तरब भी हाथ मिला कर काम कर रहे हैं मोधी निकाहा राश्टपती बाइडेन और दूसरे यूएस लीडर्स के साथ मेरी बाच्चे दोनों देशों के बीच बाइलेटरन रिलेशन को और आगे लेकर जाएगी मुझे वि पेमोधी के साथ मंत्रियों का एक दल और ट्रेट डेलिगेशन भी अमेरिका जाएगा डेलिगेशन में अलगलग सेक्टर्स जैसे आईटी डिफेंस एविएशन और आर्टिफिशिल इंटेलिजेंस से जुड़े लोग होंगे जबकि मंत्रियों के दल में विदेश मंत्री एश जैशंकर और नेशनल सिक्यूरिटी एडवाइजर अजित डुबाल का होना तैमाना जा रहा है इस दोरे पर भारत और अमेरिका के बीश डिफेंस टेकनोलोजी स्ट्रेटेजिक और बिजनेस डिल होगी पेमोधी 20 अमेरिकी कमपनियों के सीईओ से भी मिलेंगे पेमो रक्षा मंतरी लायर्ट ऑस्टिन ने राजनात सिंग से मुलाकात की वही नेशनल सिक्यूरिटी एडवाइजर जेक सुलिवन भारत के राष्टी सुरक्षा सलाहकार अजित डुबाल और विदेश मंतरी एश जैशंकर से मिलें अमेरिका के रक्षा मंतरी ने बताया था कि दोनों देशों के बीच कई एहम मुद्दों पर डील हुई है इनकी गोश्टना प्येम मोदी के अमेरिका दोरे पर की जाएगी इसी के साथ बने रही है राजनामा टीवी के साथ दाने बागत